नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में Conjunction से रिलेटेड एक Practice set लिया है। इस वीडियो में 30 क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, तो आप लोगों को जरूर बताना है कि आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है। इस वीडियो में आपको एक ही वीडियो में आपको Conjunction का पूरा मैं टॉपिक आपको इस वीडियो में फिनिश कर दूंगा। तो इस वीडियो को आप बिना स्किप के पूरा देखें और आप लोग स्कोर जरूर बताएं कि आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है ये है, hardly had I left the house blank it began to rain. तो इसमें आपको ये चीज़ याद रखना है, जब सेंटेंस के शुरुआत में हार्डली आपको देखने को मिल जाता है या स्कार्सली मिल जाता है, हार्डली या स्कार्सली आपको मिल जाता है, तो आगे जो भी आएगा ये वेन आएगा, ये आपको याद रखना है। तो इसमें जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब सेंटेंस के शुरुआत में आपको हार्डली या स्कार्सली मिल जाता है तो आगे जो भी Conjunction आएगा ये वेन आएगा, डब्ल्यू एच ई एन, ये आप याद रखें, ना कि देन और ना टी एच ई एन वाला, तो ये आप याद रखें। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 2, either you blank he went there to see the helpless. तो इसमें आपको याद रखना है आइदर के साथ हमेशा जो है और होता है। अगर बात की जाए नाइदर की, तो नाइदर के साथ हमेशा क्या होता है, नाइदर के साथ हमेशा होता है नॉर। ये दोनों आपको याद रखना है। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आइदर के साथ हमेशा और होता है, नाइदर के साथ हमेशा नॉर होता है, ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, both Shyam blank Ghanshyam are interested to prepare the examination. तो ऑप्शन में थोड़ा मिस्टेक है, आप यहाँ पे जो है यहाँ पे एंड लिख लीजिए। तो यहाँ पे सेंटेंस का, इस सेंटेंस का जो आंसर हो जाएगा, तो बोथ के साथ हमेशा जो है ये एंड आता है, ये आपको याद रखना है। बोथ के साथ हमेशा Conjunction जो है ये एंड आता है, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आ, ऑप्शन में थोड़ा मिस्टेक है, आप लोग एंड लिख लीजिए डी ऑप्शन में, तो इसका जो है एंड इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 4, although she works hard blank she fails. तो इसमें आपको याद रखना है, जब सेंटेंस के शुरुआत में ऑल्दो या दो मिल जाता है, जब सेंटेंस के शुरुआत में ऑल्दो या दो मिल जाता है तो आगे आपको जो है येट लगाना है, ये आपको याद रखना है। तो इसमें जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ऑल्दो के बाद हमेशा जो है ये येट आता है और दो के साथ भी हमेशा आपको येट लगाना है, ये आप दोनों याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, ये है the patient had died blank the doctor came. तो इसमें आपको याद रखना है, जब सेंटेंस के शुरुआत वाले सेंटेंस में आपको पास्ट परफेक्ट और बाद वाले सेंटेंस में पास्ट इंडेफिनिट मिलता है तो आपको ये चीज़ याद रखनी है। तो सेंटेंस में जो है हमेशा आपको बिफोर लगाना है। जब सेंटेंस का जो पहला वाला सेंटेंस है ये पास्ट, पास्ट परफेक्ट में हो और बाद वाला सेंटेंस जो है ये पास्ट इंडेफिनिट में हो, तो आपको हमेशा जो है ये बिफोर लगाना है। तो आप ये याद रखें। तो इसमें जो है बिफोर इसका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है ये कम की जो है सेकंड फॉर्म जो है ये केम होती है, क्योंकि जो पास्ट इंडेफिनिट टेंस होता है इसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है, ये आप याद रखें। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 6, 5 years have passed blank I left the college. तो इसमें आपको सेंटेंस में जो है ये जो हैव जो वर्ब दी है ये दी है किसकी, प्रेजेंट परफेक्ट की, और आगे वाला सेंटेंस जो है ये है पास्ट इंडेफिनिट में। तो इस सेंटेंस में आपको जो है यहाँ पे आपको सिंस लगाना है, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब आपको एक सेंटेंस जो है प्रेजेंट परफेक्ट में मिले और अगला वाला सेंटेंस जो है आपको जो है ये मिले किसमें, पास्ट इंडेफिनिट में, तो आपको जो पास्ट इंडेफिनिट वाला सेंटेंस है उसके जस्ट पहले आपको सिंस लगाना है, ये आप याद रखें। जो सिंस है ये पास्ट इंडेफिनिट वाले सेंटेंस से पहले ही आएगा, ये आप याद रखें। और दूसरा टेंस जो है ये प्रेजेंट परफेक्ट में होगा, ये आप याद रखें। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 7, scarcely had I bought the ticket then the post master showed the green flag. तो इसमें आपको एरर बताना है, थोड़ा सा इसमें मिस्टेक है। आप लोग ये जो देन लिखा है देन को आप हटा दीजिए, यहाँ पे ब्लैंक कर लीजिए। तो यहाँ पे आपको ब्लैंक मिल दे दे रहा हूँ मैं, तो आप लोग यहाँ पे ब्लैंक कर लीजिए, क्योंकि टिकट के बाद जो है यहाँ पे कोई मैंने ब्लैंक आपको नहीं दिया है। तो स्कार्सली के बाद और हार्डली, हार्डली और स्कार्सली के बाद हमेशा वेन Conjunction आता है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो आप देन की जगह आप वेन लिख लीजिए तो हमारा सेंटेंस जो है ये करेक्ट हो जाएगा। आप देन की जगह वेन लिख लीजिए तो हमारा सेंटेंस जो है करेक्ट हो जाएगा। आपको ये मैं बता चुका हूँ, हार्डली और स्कार्सली के बाद हमेशा जो है ये Conjunction वेन आता है, ना कि देन। तो ये आप याद रखें। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 8, neither the father blank his son was arrested. तो इसमें मैंने क्या बताया आपको, नाइदर के साथ हमेशा नॉर होता है और आइदर के साथ हमेशा और होता है। आइदर के साथ हमेशा और होता है और नाइदर के साथ हमेशा नॉर होता है। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 9, blank it is costly yet we have bought it. तो इसमें आपको याद रखना है जब सेंटेंस में येट आपको मिल जाता है तो आगे आपको ऑल्दो आपको लगाना है, ऑल्दो या दो आपको लगाना है, ये आप याद रखें। जब सेंटेंस में आपको ऑल्दो या दो आपको आगे मिल जाता है तो आगे आपको येट जरूर लगाना है। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब सेंटेंस के शुरुआत में दो या ऑल्दो मिल जाता है तो आगे जो भी Conjunction आएगा ये येट आएगा। तो इसका जो है ये सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number 10, she is not only laborious blank naughty. तो इसमें है नॉट ओनली और आगे जो है ये बट ऑल्सो आएगा, तो इसका जो है जो है बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नॉट ओनली के आगे जो भी Conjunction आता है ये बट ऑल्सो आता है, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है question number 11, the criminal had hardly put the precious things is his bag blank the landlord got up. तो इसमें जो है आपको याद रखना है, जब सेंटेंस में आपको हार्डली मिल जाता है तो आगे जो भी Conjunction आपको लगाना है ये लगाना है व्हेन। तो इसका जो है डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। मैंने आपको बताया है जब सेंटेंस में हार्डली या स्कार्सली मिल जाता है आपको तो आगे जो भी Conjunction आएगा ये व्हेन आएगा, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 12, the thief ran away blank he should be caught. तो इसमें आपको याद रखना है जब आगे वाला सेंटेंस जो है इसमें जो वर्ब है हेल्पिंग वर्ब जो है ये शुड हो तो आगे आपको जो है ये लेस्ट लगाना है, तो इसमें जो है ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। जब सेंटेंस में लेस्ट आ जाता है तो आगे वाला जो भी सेंटेंस होगा उसमें शुड जरूर आएगा, ये आप याद रखें। और ये लेस्ट जो है अपने आप में नेगेटिव वर्ड है, तो लेस्ट वाले सेंटेंस में इस सेंटेंस में नेगेटिव मतलब नॉट नहीं आ सकता है, ये आप याद रखें। और आगे वाला सेंटेंस में शुड आएगा, ये आप याद रखें। जब सेंटेंस में लेस्ट आ जाता है तो आगे आपको जो है हमेशा आपको शुड लगाना है, तो ये आप याद रखें। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 13, though you want it blank should be discussed. तो इसमें आपको याद रखना है जब सेंटेंस के शुरुआत में दो या ऑल दो मिल जाता है तो आगे जो भी Conjunction आएगा ये येट आएगा, तो इसका जो है येट करेक्ट हो जाएगा, ये आप याद रखें। जब सेंटेंस के शुरुआत में ऑल दो या दो मिल जाता है तो आगे आपको Conjunction येट लगाना है, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 14, no sooner did we reach there blank it began to rain. तो इसमें आपको याद रखना है जब सेंटेंस के शुरुआत में नो सूनर आ जाता है तो आगे आपको हमेशा देन लगाना है टी एच ए एन वाला, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है question number 15, he have never visited blank invent to visit foreign countries. तो इसमें आपको याद रखना है जब सेंटेंस में नेवर आ जाता है तो इस सेंटेंस में आप नॉर या नॉट नहीं लगा सकते हैं, तो इसमें जो करेक्ट हो जाएगा ये और हो जाएगा, यहाँ पे जो है और इसका करेक्ट हो जाएगा। जब सेंटेंस में आपको नेगेटिव वर्ड नेवर मिल जाता है तो आप, आपको इसमें नॉट या ने, नॉट या नॉर नहीं लगा सकते हैं, तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट हो जाएगा ये और हो जाएगा, तो इसमें जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 16, no sooner did the students see the teacher blank they started running to their classroom. तो इसमें आपको नो सूनर जब सेंटेंस के शुरुआत में मिल जाता है तो आगे आपको टी एच ए एन वाला देन लगाना है, तो इसका जो है डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, ये है if you come here blank I will teach you. तो इसमें जो है इफ के साथ हमेशा जो है आपको इफ के बाद हमेशा आपको देन या कोमा लगाना है, तो टी एच ई एन वाला, तो ये आपको याद रखना है। इफ के साथ हमेशा जो है आपको टी एच ई एन वाला आपको लगाना है या कोमा भी आप लगा सकते हैं, ये आप याद रखें। अगर यहाँ पे हम देन ना लगाएं तो यहाँ पे आप कोमा भी केवल लगा सकते हैं, तो ये भी हमारा सेंटेंस इसका करेक्ट होगा। इफ के साथ हमेशा आपको कोमा या आपको देन लगाना है, तो ये आप याद रखें। और दोनों भी आ सकते हैं, जैसे यहाँ कोमा और देन दोनों भी आ सकते हैं, ये आप याद रखें। और आप एक को हटा भी देंगे तब भी हमारा काम चल जाएगा। तो इसका जो है देन इसका करेक्ट हो जाएगा, तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 18, no sooner had I reached the station blank the train departed. तो इसमें आपको याद रखना है नो सूनर के बाद हमेशा आपको देन लगाना है टी एच ए एन वाला, तो इसका जो है डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, Bhavna is as beautiful blank he says. तो इसमें आपको याद रखना है ये सेंटेंस जो है ये पॉजिटिव है और ये सेंटेंस जो है ये निगेटिव है। तो जब आपको एज, एज का यूज़ करना है तो आपको ये जो है पॉजिटिव मतलब अफर्मेटिव और निगेटिव दोनों में यूज़ कर सकते हैं। एज के साथ हमेशा जो है एज आता है, तो आपको ये याद रखना है ये अफर्मेटिव और निगेटिव दोनों में यूज हो सकता है। अगर सेंटेंस के शुरुआत में आपको एज देखने को मिल जाता है तो सेंटेंस, सेंटेंस चाहे निगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, तो आगे आपको जो है ये एज लगाना है, ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, Priyadarshini is not so dull blank the teacher expected. तो इसमें जो है आपको याद रखना है जब सेंटेंस में केवल जैसे निगेटिव सेंटेंस है तो निगेटिव सेंस में हमेशा आपको सो के साथ हमेशा आपको एज यूज़ करना है और इसका अर्थ भी आपको देखना है। कुछ ऐसे Conjunction होते हैं जिसमें आपको जो है सेंटेंस का जो है अर्थ देख के आपको Conjunction लगाना है। तो इसमें जो इस सेंटेंस का जो अर्थ होगा, इसमें जो सो और एज का अर्थ होगा इतना जितना और उतना जितना के अर्थ में इसका सो एज का जो है अर्थ निकलेगा। तो इसमें जो है प्रदर्शनी उतनी नीरस नहीं है जितनी शिक्षक को उम्मीद थी, इसका मतलब हो जाएगा। तो उतनी या जितनी के अर्थ में, अ, सो एज का यूज़ होगा। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ सेंटेंस में जो है उतना और उतनी जितनी के अर्थ में यहाँ पे सेंटेंस का अर्थ निकल रहा है। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा प्रदर्शनी उतनी नीरस नहीं है जितनी शिक्षक को उम्मीद थी। तो यहाँ उतनी और जितनी या उतने या जितने के अर्थ में सेंटेंस का जो है अर्थ निकल रहा है। तो यहाँ पे जो है सो के साथ हमेशा एज का प्रयोग होगा जब सेंटेंस में इतना जितना या उतना जितना के अर्थ में इसका अर्थ निकले, तो सो के साथ हमेशा आपको एज लगाना है, ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, he is so handsome blank every girl will be ready to marry him. तो इसमें आपको याद रखना है जब सेंटेंस में जब सेंटेंस में आपको जो है इतना की या इतना की आपको जो है इसका जैसे सो के साथ यहाँ पे दैट का हम यूज़ करेंगे। ऊपर वाले सेंटेंस में हमने सो के साथ एज का यूज़ किया था और इस सेंटेंस में हम सो के साथ दैट का यूज़ करेंगे। जब सो के साथ दैट का यूज़ होगा तो आपको इसका अर्थ जो है सो that का यूज़ जो है इतना की के अर्थ में होगा। तो यहाँ पे जो है यहाँ पे हम दैट लगाएंगे। दैट क्यों लगाएंगे? यहाँ पे जो इसका अर्थ निकलेगा ये निकलेगा इतना की, मतलब वह इतना सुंदर है कि प्रत्येक लड़की उससे शादी करने के लिए तैयार हो जाएगी। वह इतना सुंदर है कि, तो इतना की के अर्थ में यहाँ पे सो that का यूज़ होगा। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे इसका अर्थ निकल रहा था उतना जितना या इतना जितना, तो इसका जो है यहाँ पे अर्थ अलग था, यहाँ पे अर्थ अलग था। तो मैं अर्थ के हिसाब से मैंने यहाँ पे Conjunction लगाया है। और सो that का यूज़ जो है अफर्मेटिव और निगेटिव दोनों में यूज हो सकता है, ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड जो है, he is so weak blank he can not walk. तो इसमें भी आपको दैट लगाना है, तो ये आपको याद रखना है। इसका मतलब हो जाएगा वह इतना कमज़ोर है कि चल नहीं सकता है। तो इ-, वह इतना, वह इतना कमज़ोर है कि, तो इतना की के अर्थ में सो के साथ हमेशा दैट आएगा और इतना जितना या उतना जितना के अर्थ में सो के साथ हमेशा एज आएगा, ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty four, the boy does not know whether he will pass the examination blank not. तो इसमें आपको जो वेदर लिखा है इसके बाद हमेशा आपको और लगाना है, तो ये आपको याद रखना है। तो इसके साथ हमेशा जो है और आता है, ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो है, contact us between ten A M blank six P M. तो इसमें आपको याद रखना है जब सेंटेंस में आपको बिटवीन मिल जाता है तो आगे जो भी Conjunction आएगा ये एंड आएगा, तो इसका जो है डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। बिटवीन के साथ हमेशा जो है एंड आता है, ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty six, he wants nothing else blank to go to wed. तो इसमें आपको याद रखना है जो लिखा है ये एल्स, एल्स के बाद हमेशा जो है हमेशा आपको व्हाट लगाना है, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एल्स के बाद हमेशा जो है आपको व्हाट लगाना है, तो इसका जो है सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन जो है, it was such a cold night blank I stopped writing. तो इसमें जो है आपको याद रखना है जब सेंटेंस में सच आपको मिल जाता है, आपको ये दो रूल याद रखना है। जब सच के साथ आपको दैट लगाना है तो इसका मतलब हो जाएगा सच दैट का मतलब हो जाएगा ऐसा की या ऐसी की, मतलब जब आगे कोई रिजल्ट या परिमाण का जो है आगे बात की जाए तो हमेशा आपको जो है सच के साथ हमेशा आपको that use करना है। तो इसमें जो है इसका मतलब हो जाएगा ऐसी ठंड रात थी कि मैंने लिखना बंद कर दिया। तो मतलब आगे कोई मतलब काम हो रहा है, मतलब रिजल्ट आगे आया है। जब इतनी ठंड थी तब उसने जो है लिखना बंद कर दिया। तो यहाँ पे आपको सच के साथ हमेशा आपको दैट का यूज़ करना है। जब आगे कोई रिजल्ट की बात हो, रिजल्ट या कोई परिमाण अभिव्यक्त हो, तो आपको हमेशा जो है सच के साथ हमेशा आपको दैट लगाना है, ये आपको याद रखना है। तो इसमें अगला जो क्वेश्चन है question number 28, his speech was such blank everyone liked him. तो इसमें भी आपको सच के साथ दैट यूज़ करना है, क्योंकि आगे जो रिजल्ट आ रहा है, परिमाण जो आ रहा है, ये आ रहा है कि मतलब उनका भाषण ऐसा था कि हर कोई उन्हें पसंद करने लगा था, तो इसका मतलब हो जाएगा, तो इसमें दैट इसका करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन जो है इसका जो है आगे कोई रिजल्ट, मतलब आगे कोई रिजल्ट आ रहा है, तो आगे आपको यहाँ पे सच के साथ दैट का यूज़ करना है। जब आगे कोई आगे वाले दैट के बाद जो भी सेंटेंस होगा उसमें कोई रिजल्ट या परिमाण अभिव्यक्त हो रहा होगा, तो इसमें भी परिमाण अभिव्यक्त हो रहा है, तो इसमें आपको सच के साथ दैट का यूज़ करना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 जो है such a boy blank I know is at the party. तो इसमें जो इसका करेक्ट हो जाएगा ये एज हो जाएगा। जब सच के साथ, तो यहाँ पे इसका अर्थ हो जाएगा सच के साथ जब एज का प्रयोग होगा तब आपको इसका मतलब हो जाएगा ऐसा जो या ऐसा जिसे या ऐसा जिसको। तो यहाँ पे जो है इसका अर्थ हो जाएगा इस सेंटेंस का, इसका हो जाएगा ऐसा लड़का जिसे मैं जानता हूँ जो पार्टी में है। तो ऐसा लड़का जिसे मैं जानता हूँ, तो ऐसा जिसे या ऐसा जो या ऐसा जिसके के अर्थ में सच के साथ हमेशा आपको एज लगाना है, ये आपको याद रखना है। तो इसका जो है ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 30, as soon as the bell rang blank the students rushed out of their classes. तो इसमें आपको याद रखना है जब सेंटेंस के शुरुआत में आपको एज सुन एज मिल जाता है तो आगे आपको जो है केवल कोमा आपको लगाना है और आगे आपको कोई Conjunction नहीं लगाना है। तो इसका जो है डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ कोमा पहले से लगा हुआ है, तो यहाँ पे जो है नो Conjunction इसका करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।